Welcome to Lily Artist Fabric Works. On this channel you get both Hindi and English explanation, so make sure to subscribe my channel. For painting this design I will use brush number 6 round brush and round brush number 0. इस डिज़ाइन को पेंट करने के लिए मैं ब्रश नंबर सिक्स का यूज़ करूँगी और ज़ीरो नंबर का। ये मैं जो जो कलर यूज़ करूँगी मैं आपको साथ में ही दिखाती जाऊँगी, इसलिए वीडियो को कंप्लीट और केयरफुली वॉच करें। आप डिज़ाइन का ओवरऑल लुक देखेंगे तो आपको ये टफ लग सकती है, लेकिन जब आप इसका step by step वीडियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा ये ब्यूटीफुल और इजी भी है। जो कलर मैं यूज़ करती जाऊंगी आपको उसमें मैंने साइड में पिक्चर शो कर दी है। और अगर आप ध्यान से स्टार्टिंग से लास्ट तक देखेंगे बिना भगाए बिना कुछ किए तो आपको सारा सीक्वेंस समझ आ जाएगा कि कैसे कैसे कलर यूज़ हुआ है। लेकिन अगर आप वीडियो को स्किप करेंगे तो डेफिनेटली आपको समझ नहीं आएगा और आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो इसलिए मैं कहती हूँ कि आप वीडियो को कंप्लीट वॉच करें। अगर आपको मेरी पेंटिंग पसंद है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में जिसको भी पेंटिंग पसंद है आप उसके साथ शेयर कर सकते हैं। शेयर करना बहुत ही अच्छा तरीका है मुझे सपोर्ट करने का, तो प्लीज़ सपोर्ट मी। आप अपना पेंटिंग वर्क जो आप मेरे चैनल से सीख के पेंट करते हैं वो मेरे साथ इंस्टाग्राम पे या फेसबुक पे शेयर कर सकते हैं। मैं उसको अपने स्टोरी पे, हाईलाइट पे और यूट्यूब के भी स्टोरी कम्युनिटी में शेयर करती हूँ। जैसे कि आपने देखा ही होगा मेरे कम्युनिटी में बहुत सारे सब्सक्राइबर का प्यारा प्यारा वर्क, क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर बहुत टैलेंटेड है और वो प्रैक्टिस भी करते हैं। तो आपको भी वेलकम है, अगर आप कोई भी डिज़ाइन प्रैक्टिस करते हैं और आपके पास कोई नहीं है बताने के लिए तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। जब मुझे टाइम मिलेगा तो मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगी और आपकी इसमें क्या मिस्टेक है वो भी बताऊंगी। और अगर आपने पहले से ही वर्क शेयर किया है और अभी तक मैंने नहीं देखा तो आप मेरे इंस्टाग्राम के किसी भी पोस्ट के नीचे कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि क्या होता है बहुत ज़्यादा मैसेज होने की वजह से कभी-कभी कुछ लोगों का पोस्ट जो है, अरे मैसेज जो है वो शो नहीं होता, तो इसलिए मैं रिप्लाई नहीं कर पाती। जिसका भी मुझे शो होता है मैं ज़रूर रिप्लाई करती हूँ। तो कभी-कभी ये होता है कि वो उसमें गुम हो जाता है, तो आप कमेंट कर देंगे तो ईज़िली मैं आपका वर्क देख सकती हूँ वहाँ से। ये मैं कॉटन के फैब्रिक पे पेंट कर रही हूँ और इसको पहले उसी तरीके से धुल लेना है जैसे मैंने आपको beginners क्लास वन में बताया था। और कुछ जो डिज़ाइन हम पेंट करते वक्त मैं वाइट बेस लगाती हूँ और कुछ में नहीं, तो वो मैं क्यों नहीं करती वो मैंने एक्रेलिक और फैब्रिक पेंट वाली बात जिस वीडियो में बताई है, आप वो वीडियो वॉच कर सकते हो, उसमें पूरी डिटेल्स मैंने बताई है। तो इसमें मैं बेस यूज़ नहीं कर रही हूँ। सबसे पहली बात तो ये खुद ही वाइट क्लॉथ है और उसके बाद मैंने इसमें मीडियम मिक्स किया है कलर में। तो आपको और डिटेल जानना है तो आप beginners सीरीज़ वॉच कर सकते हैं, आपको Fabric painting की सारी डिटेल समझ आ जाएगी। अगर आपको ये पेंटिंग अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। लाइक और कमेंट करना आप लोग मत भूला करिए, क्योंकि जब आप लोग लाइक करते हैं या कमेंट करते हैं तो मैं सारे कमेंट भी देखती हूँ और लाइक काउंट भी देखती हूँ। तो ये एक सोर्स ऑफ मोटिवेशन होता है मेरे लिए नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए, और मुझे अच्छा भी लगता है कि कितने लोगों को मेरा वर्क पसंद आया, क्योंकि वीडियोस बनाने में थोड़ा मेहनत तो लगती है और टाइम मैनेजमेंट करना पड़ता है। तो आप लोग प्लीज़ अगर आपको पसंद आती है तो आप लाइक कर दें, और आपको डिज़ाइन कैसी लग रही है आप कमेंट में बता सकते हैं।
आपने देखा ना, step by step video देखते हुए आप आ रहे हैं। तो अब शुरू में जब हमने फ्लावर पेंट करना स्टार्ट किया था और अब हम उसका जो कम्प्लीटली उसको पेंट कर लिए, अब वो कंप्लीट हो रहा है। तो वो देखिए कितना अच्छा लगने लगा। ये वीडियो पूरा कंप्लीट वॉच किया करें ताकि आपको पता चलेगा कि कहाँ पे क्या करना है, क्या मिस्टेक नहीं करनी है और कैसे आपका बहुत अच्छा लगेगा। और ये देखिए देखने में भी कितना सेटिस्फाइंग लग रहा है और आपको पेंट करते वक्त भी बहुत ही मज़ा आएगा। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और मेरे साथ शेयर भी करिएगा।
आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये है डिज़ाइन का फुल लुक। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक आप और सारी वीडियोस भी मेरे चैनल पे देख सकते हैं। और ये सारी वीडियो मैं चलती हूँ न्यू वीडियो बनाने। Bye bye.